Hello mates, welcome to my channel Xortica Gaming. आज का इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ FinnishPremierLeague T T twenty का match G H C and Vantaa C C के बीच में होने वाला टी ट्वेंटी मैच के बारे में। आज मेरे पास टाइम थोड़ा सा कम था, मैं बहुत बिजी हूँ, फिर भी मैं सोचा आज का इस मैच के बारे में मैं एक छोटा सा वीडियो आपको बना के दे दूँ ताकि जो लोग GrandLeague खेलेंगे उनके लिए बहुत आसान हो जाएगा काम एंड स्मॉल लीग के लिए भी। तो इसीलिए वीडियो बहुत ही शॉर्ट होने वाला है, बट कुछ पंट प्लेयर के बारे में मैं आपको बता दूंगा, तो वीडियो को आप पूरा देखिए। तो बिना टाइम वेस्ट किए मैं चलता हूँ टीम के ऊपर, क्या मैं मेरा टीम होना चाहिए एंड कैसे मैं टीम बनाऊँगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आता हूँ मतलब विकेट कीपर सेक्शन पे। विकेट कीपर सेक्शन पे जो दो विकेट कीपर है, जो दो विकेट कीपर है एटिक एंड जया सिंह, ये दोनों के दोनों बहुत अच्छा बैट्समैन है, साथ ही साथ अच्छा विकेट कीपर भी है। सबसे पहले तो मैं ये बता देता हूँ जीतेगा कौन। <clears throat> 99% इस मैच पे जीएचसी विन करने वाला है। वनाता सीसी थोड़ा सा वीक टीम है, तो हम लोग ट्राई करेंगे जीएचसी से सात या फिर सिक्स प्लेयर को लेने के लिए, ताकि हम लोग का कॉम्बिनेशन विनिंग टीम के फॉर पे हो जाए। तो इसी हिसाब से मैं एटिक को चूज़ कर रहा हूँ, जय सिंह को नहीं चूज मतलब चूज़ करो, क्योंकि जीएससी थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग टीम है। तो उसके बाद आता, आता हूँ बैटिंग सेक्शन पे। बैटिंग सेक्शन पे दो आपके लिए बहुत ही यूनिक चॉइस है, मतलब दो आपको लेना ही लेना है। उन दोनों का नाम नाम है नाजिर एंड आइजाज। इन दोनों को आपको लेना ही लेना है, दोनों जीएससी का दो मेन बैट्समैन है। उसके बाद आप अगर बात करेंगे वनाता सीसी के और और एक बैट्समैन लेने के लिए, तो आपके लिए मैं दो तीन ऑप्शन यहाँ से दे रहा हूँ। एक एक तो हो गया आपके लिए काठिनगाला। ये काठिनगाला जो प्लेयर है ये बहुत ही अच्छा टेक्निकली साउंड बैट्समैन है, ठीक है, आप बोल सकते हो one of the best batsman है इन इस FinnishPremierLeague T20 का, बट उतना अच्छा फॉर्म पे नहीं है, बैट का मिडिल नहीं हो रहा है, बट फिर भी आप अगर इसको लेना चाहते हो तो आप इनको ले सकते हो, ज़रूर ले सकते हो। सेवेंटी टू परसेंट का सिलेक्शन है, बहुत अच्छा प्लेयर है काठिनगाला। उसके बाद एब मोहम्मद, ये भी बहुत अच्छा बैट्समैन है, थोड़ा सा नीचे का साइड साइड आता है खेलने के लिए, आप इनको भी ले सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे सी शब्बीर, अच्छा एक बात तो यहाँ पे याद रखिए, सी शब्बीर अगर खेलेगा तो एक ही बंदा विकेट कीपिंग करेगा जीएससी के लिए, अटिक नहीं करेगा। तो इन केस आप अगर देख रहे हो सी शब्बीर लाइनअप पे है तो आप यहाँ पे जय सिंह को पिक कर लीजिए, क्योंकि जय सिंह आपको विकेट कीपिंग का भी पॉइंट दे सकता है। बट अगर यहाँ पे सी शब्बीर नहीं खेले तो आपके लिए वहाँ पे जो एटिक है वो आपके लिए प्रेफरेंशियल चॉइस रहेगा। तो सी शब्बीर यहाँ पे तीन या फिर चार नंबर पे बैटिंग करने आएंगे, ये भी आपके लिए बहुत अच्छा, अच्छा एक पिक है।
यूके तनवीर ये भी आपके लिए बहुत अच्छा बैट्समैन है, बहुत ही ये थोड़ा सा स्ट्राइक रेट इनका हाई होता है, ये थोड़ा सा वीरेंद्र सहवाग टाइप का प्लेयर है। मतलब अगर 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 आपको रन करके जाएगा तो 20 बॉल में 35-40 रन कर मतलब करके जाएगा या फिर डक पे आउट हो जाएगा विद इन टेन रन। तो इनको लेना थोड़ा सा हिट एंड मिस टाइप का प्लेयर्स है। तो यहाँ पे मेरा और एक चॉइस है <clears throat> एस पाथिहंडी, थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन का दिक्कत है, सॉरी फॉर that, but नाम ही कुछ ऐसा है। अच्छा, <clears throat> इनके बारे में मैं एक स्पेशल चीज़ आपको बताता हूँ। ओनली सेवन परसेंट मतलब सेवन परसेंट का सिलेक्शन है, बट ये एक्चुअली बैट्समैन है ही नहीं। अगर खेलेंगे बॉलिंग करेंगे, चार ओवर बॉलिंग करेंगे, ठीक है, चार ओवर बॉलिंग पे अगर ये ओप, मतलब ओपनिंग बॉलिंग करता है, पहले का चार ओवर यही कर देंगे अपना टीम के हिसाब से वीएससी का। तो अगर चार ओवर में एक से दो विकेट निकाल लिया तो ये आपके लिए इस बैटिंग सेक्शन में बेस्ट चॉइस है, ठीक है। बट अगर इन्होंने कोई विकेट नहीं निकाला, ठीक है, अभी तक तो इन्होंने विकेट नहीं निकाला था, इनका जो टी टेन का परफॉर्मेंस है बहुत ही अच्छा था। टी ट्वेंटी में अभी तक दो मैच खेले हैं, अभी तक विकेट नहीं निकाला है, बट मैं एक्सपेक्ट कर, कर मतलब कर रहा हूँ ये जो बंदा है ये बंदा विकेट निकाल के देगा। अगर ये बंदा विकेट निकाल के आपको देता है तो बैटिंग सेक्शन में आपके लिए सबसे बेस्ट चॉइस यही है। बट इनको लेने का रिस्क बहुत है, अगर विकेट नहीं लिया और किसी भी बैट मतलब बैट्समैन यहाँ से पाँच रन स्कोर किया तो ही आपके लिए प्रेफरेबल चॉइस हो जाएगा, ठीक है। तो इनको आप GrandLeague में ज़रूर ट्राई कीजिए। किन दोनों को, एक तो यूके तनवीर और दूसरा ये पथिहंडी, इन दोनों को आप GrandLeague के ज़रूर ट्राई कीजिए, ठीक है, मिस नहीं होना चाहिए GrandLeague में ये दो प्लेयर। अच्छा, तो अभी के लिए मैं सेफ पे काटिनगाला को ले लेता हूँ अपना टीम पे। उसके बाद आता हूँ ऑलराउंडर सेक्शन पे। ये एपीएल का सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है, मैं बार बार आपको यही समझाता हूँ। तो आज का भी ऑलराउंडर सेक्शन पे आपको दो चॉइस बिल्कुल कॉम मतलब कॉमन है, N N Shahid and J Ziaur Rahman, ये दोनों आपको बैटिंग और बॉलिंग करके देगा, ठीक है। जियाउर रहमान आपके लिए बैटिंग ओपन कर देगा और एन शाहिद थोड़ा सा नी, नीचे का साइड आएंगे, ठीक है। ये दोनों आपके लिए कॉमन पिक है। उसके बाद आमिर हमशा वर्षा, इनको भी आप ले लीजिए टीम पे, ये तीनों आपके लिए डिफ़ॉल्ट पिक जाएंगे। उसके बाद डिफ़ॉल्ट पिक के बाद आपके लिए एक चॉइस हो जाएगा, इस चॉइस पे आपको डिसाइड करना है आप किस मतलब किसको लेंगे। एक तो है पाताबंडी और दू, दू, दूसरा है एम एम मिलन हेरिटेज टाइप नाम है इसका, मिलन नाम है, ठीक है। जो पाटाबेंडी है ये one of the best bowlers है, विकेट टेकिंग बॉलर है। हाँ, चाहे ये तीन ओवर बॉल करेगा, तीन ओवर पे तीस चालीस रन क्यों ना दे दे, बट आपके लिए एक विकेट ये निकाल के दे सकता है। और मिलन जो है, और इनका बैटिंग भी थोड़ा सा डिसेंट बैटिंग है, ऊपर भी आ सकता है। और मिलन जो है इसका सिलेक्शन परसेंटेज आज बहुत कम है, बट लास्ट डे भी इनका सिलेक्शन परसेंटेज करीबन नब्बे पॉइंट का नब्बे परसेंटेज के आसपास था। टेन ग्रेड का प्लेयर है, बहुत ही अच्छा साउंड बैट्समैन है एंड साउंड बॉलर भी है। बट इन दो से तीन ओवर बॉलिंग करते तो इन दोनों के बीच में आपके लिए चॉइस होगा किसका, ठीक है। तो आप यहाँ पे जो पतिबंदी है इनको आप GrandLeague में ट्राई कर सकते हो और मिलन को आप स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हो। मैं तो आपको यही बोलूँगा। तो मैं आपको यहाँ पे अभी स्मॉल लीग का टीम दे रहा हूँ, तो मैं अभी मिलन के साथ ही यहाँ पे जा जा रहा हूँ। बाकी यहाँ पे और कोई ऑलराउंडर नहीं है। हाँ, और एक ऑलराउंडर अगर ए वारिस, ये अली वारिस, ये अगर मैच खेलता है तो इनको आप ज़रूर पिक कर लेना। ये आपके लिए GrandLeague में बहुत डिफरेंशियल चॉइस है। चार ओवर का बॉलिंग करके देंगे, साथ साथ ही साथ बैटिंग पे टू या फिर थ्री पे आ जाएंगे। ये बहुत ही अच्छा बॉलर है। इस ऑलराउंडर को अगर खेलेगा तो इसको मिस मत करना, ज़रूर ले लेना अपना टीम पे। ए वारिस नाम याद रखिए, मार्क करके रखिए, नोट करके रखिए, बहुत अच्छा प्लेयर है, आप इनको पिक कर लेना आंखें कान बंद करके। यहाँ पे अगर मैं GrandLeague का बोलूँगा तो GrandLeague का मेरा ओरिजिनल जो जो दो पिक है वो ये ये दोनों है, बट ये दोनों खेलेंगे या फिर नहीं खेलेंगे मुझे नहीं पता है। पताबंदी खेलेगा, वारिस खेलेगा या फिर नहीं खेलेगा मुझे नहीं पता है। तो मैं हमशा वारसा के साथ ही सेफ जाऊंगा एंड मिलन के साथ मैं सेफ जाना चाहूँगा। तो उसके बाद आता हूँ बॉलिंग सेक्शन पे। बॉलिंग सेक्शन पे आपके पास दो से तीन ऑप्शन है, इनमें से आपको चार ऑप्शन है, इनमें से आपको तीन को चूज़ करना है। एस अमीन बेस्ट बॉलर है, इनको छोड़ना मत। इन हंगामुए बहुत अच्छा बॉलर है और विकेट और बैटिंग भी थोड़ा बहुत कर लेते हैं, तो ये भी आपके लिए डिफ़ॉल्ट पिक होगा। रेणुका शिरीन फर्नांडो, ये आपके लिए ये वीसीसी का बेस्ट स्ट्राइक बॉलर है, तो आप इनको ज़रूर पिक कर सकते हो। और के मोहम्मद, ये भी आपके लिए बहुत अच्छा बॉलर है। मतलब लगभग यहाँ पे जो चारों बॉलर है, चारों बॉलर में से मैं अगर बोलूँगा आपके लिए एस अमीन आपके लिए डिफ़ॉल्ट पिक रहेगा। बाकी इन तीनों में से आप किसी दो को पिक करना है आपको, इन तीनों में से किसी दो आप पिक करना तो आपका टीम तैयार हो जाएगा। तो मैं अभी के लिए आ, हंगामो को पिक करूंगा। अगर हंगामो का मैं पिक किया तो मैं और एक पिक नहीं कर पा रहा हूँ, तो उस हिसाब से आ, मेरा थोड़ा सा क्रेडिट का इशू हो गया। तो यहाँ पे देखते हैं क्रेडिट कैसे मैं मैनेज कर पाता हूँ। तो मिलन को छोड़ के मैं पताबंदी को ले लिया एंड यहाँ से मैं रेणुका शिरीन फर्नांडो को ले लिया। बस ये हो गया मेरा टीम। आपके लिए अगर ऑप्शन है यहाँ पे पताबंदी के जगह पे आप मिलन को ले सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे दूसरा भी एक चीज़ आप कर सकते हो, अगर आप मिलन को लेना चाहते हो, मिलन को नहीं छोड़ना चाहते हो, तो यहाँ पे काटिंगला को आप छोड़ दीजिए। काटिंगला छोड़ के आप यहाँ पे पताबंदी को ले लीजिए और मिलन को भी यहाँ से आप ले सकते हो। ऐसा भी आप टीम क्रिएट कर सकते हो। तो मैं अभी के लिए इसके साथ ही जाऊंगा क्योंकि ये आ, थोड़ा सा सेफ़ टीम रहेगा मेरा। तो इस पे मेरा सेफ़ टीम का यहाँ पे कैप्टन का ऑप्शन कौन है, जियाउर रहमान, ये मेरे में मस्ट सी होगा, इसको सी छोड़ना मत, स्मॉल लीग पे ज़रूर का पिक पिक करेंगे आप लोग। और वाइस कैप्टन में मैं आपको दो ऑप्शन दूंगा, एक तो आपके लिए एन शाहिद और हमशा वर्षा। स्मॉल लीग में ये दो ये दोनों में से कोई एक वाइस कैप्टन एंड ये आपके लिए कैप्टनसी चॉइस रहेगा। और अगर आपको थोड़ा सा डिफरेंट कर मतलब कर, करना है इन जीएल तो आप पताबंदी को कर सकते हो, वो या फिर यहाँ पे जो मैंने आपको प्लेयर बोला हूँ जो पाता एस पातांडी, इनको इनको आप कर सकते हो, और उसके बाद पाताबेंदी को कर सकते हो, मिलोन को कर सकते हो, वारिस अगर खेले तो वारिस को आप कैप्टन ऑब्वियसली बना सकते हो। और यहाँ पे आपके लिए रेणुका शीन फर्नांडो भी बहुत अच्छा जीएल का ऑप्शन हो सकता है यहाँ पे, और ए सामिन भी आपके लिए अच्छा ऑप्शन है। तो लगभग यही मेरा फाइनल टीम है। चलिए मैं आपको कैप्टन चूज़ ही करके दे, मतलब देता हूँ। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कर दीजिए, और कोई भी लास्ट मिनट अपडेशन के लिए मेरा ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, इस पर आप ज्वाइन हो जाइए। तो यहाँ पे जो लास्ट मिनट का जो टीम होता है, तो जिस पे वीडियो नहीं भी डाल पाता हूँ तो मैं यहाँ पे टीम अपडेट कर कर दे, देता हूँ। हाँ ठीक है, चलिए मैं बिल्कुल ही कॉपी पेस्ट टीम करना पसंद नहीं करता हूँ, जो लॉजिक पे है, जो रिस्की ऑप्शंस है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप ज्वाइन कर लीजिए। So thank you for watching my video, मिलते हैं लाइन अप टाइम पे। Thank you.